मैंने idli रवा को अच्छे से धो के इसको स्ट्रेन कर लिया है। दाल को भी अच्छे से हमने Wash कर दिया है। तो मैंने ग्राइंडर जार में हमारा ये soaked and washed mix dal को डाल दिया है। इसको अब मैं थोड़ा सा पानी डाल के कोर्सली ग्राइंड कर दूंगी एंड then उसके बाद मैं इसमें डाल दूंगी पोहा, सोक किया हुआ पोहा। मैंने लिया 1/4 कप। कोर्स पेस्ट रेडी है, इसमें मैं अभी पोहा डाल देती हूँ। तो हमने इसमें डाल दिया है सोक्ड पोहा। अभी इसमें और थोड़ा सा पानी डाल के हम फाइनली एक स्मूथ सा पेस्ट बनाएंगे, बट इसमें वाटर बहुत मिनिमम अमाउंट का जाएगा, बहुत लिक्विडी इसको नहीं कीजिएगा। ये पेस्ट तैयार है। देखिए एक बड़े से मिक्सिंग बोल में हमने हमारा ये idli का रवा डाल दिया है। उसमें मैं अभी ये दाल का मिक्सचर जो ग्राइंड किया है वो डाल दूँगी। हमने डाल दिया है इसमें ग्राइंड किया हुआ दाल एंड पोहा का मिक्सचर। हमारा जो batter है वो fermentation होने के लिए तैयार हो गया है। अब इसमें मैंने नमक नहीं डाला है, नमक हम कल डालेंगे इसमें। और आप देख सकते हैं कि हमारा batter कितना परफेक्ट बना है, ना ही ये रनी है और ना ही ये बहुत थिक। सो अकॉर्डिंगली आप वाटर डालिए। अभी बस हम इसको कवर करके एक वार्म प्लेस में रख देंगे। ये overnight fermentation होने के बाद batter कितना अच्छे से नेचुरल fermentation हो गया है। एक batter और उस एक batter से आप कितने आइटम बना सकते हैं, idli, uttapam, appe. सो अपने हिसाब से सीजनिंग्स डालिए, एडिशंस करिए वेजिटेबल्स का और बनाइए ये healthy वाला ब्रेकफास्ट। तो चलिए मैं आगे आगे आपको हर तरह का एक एक तो बना के दिखा ही दूंगी। Okay, so let's proceed. तो मैंने batter में डाल दिया है टेस्ट के हिसाब से सॉल्ट, और हमारा ये idli मोल्ड जो है उसको मैंने ग्राउंडनट ऑयल से ब्रश किया है। आप चाहे तो घी भी इसमें ब्रश कर सकते हैं, that's totally your preference. इसको idli मोल्ड में डाल दूंगी। स्टीम होने के लिए छोड़ रही हूँ अराउंड 10 to 12 minutes. उसके बाद appe बनाने के लिए मैंने एक तड़का तैयार किया है। 1 टीस्पून ऑयल लेके उसमें half teaspoon mustard, half teaspoon ज़ीरा, 1 टीस्पून का चना दाल और 1 टीस्पून उड़द दाल। Batter में डाल दिया है अनियन, कैरेट ग्रेट करके थोड़ा सा तड़का, grated ginger, chopped chillies and coriander leaves. आप इसको, और हाँ मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा हींग। हींग बिल्कुल ऑप्शनल है। ये आगे अभी हम बनाते हैं टेस्टी mixed dal appe.
तो appe पैन में मैंने ब्रश कर दिया है थोड़ा थोड़ा सा ग्राउंडनट ऑयल। तो देखिए हमारा ये batter मिक्स करने के बाद इतना यम्मी दिखता है। तो appe बनने के बाद और कितना ही टेस्टी लगेगा ये। तो चलिए झटपट से बनाते हैं appe, mixed dal appe. तो हमने गैस पे चढ़ा दिया है। अब ऊपर से थोड़ा थोड़ा ऑयल भी मैंने ब्रश कर दिया है। इसको हम अभी स्लो फ्लेम पे ढक के थोड़ी देर पकाएंगे। फ्लेम को बहुत ही स्लो रखिए सो that ये कच्चा ना रहे, अदरवाइज़ ये ऊपर से तो रंग पकड़ लेगा बट अंदर से कच्चा रह जाएगा। So cook it in a very slow flame और फिर हम इसको फ्लिप करेंगे। एक साइड से ये क्रिस्पी हो गई हैं, तो चलिए हम इसके साइड्स को लूज़ करते हैं और इसको फ्लिप करते हैं। सिमिलरली बाकी का भी कर लेंगे। सारे appe हमने पलट लिए हैं और इस दूसरे साइड से भी हम इनको कुक होने के लिए छोड़ देंगे। अभी से ये कितना लाजवाब दिख रहा है। चलिए तब तक हम बना लेते हैं uttapam. मैं छोटे छोटे uttapam बना रही हूँ, आप अपने हिसाब से कितना बड़ा बनाना है ये टोटली आपका प्रेफरेंस है। इसको अब हम थोड़ा सा कवर करके कुक करते हैं।
batter एक रूप अनेक, हमने एक ही batter के साथ कितना अच्छा वेरिएशन किया है और एक batter के साथ आप तीन तीन अलग अलग साउथ इंडियन डेलिकेसीज बना सकते हैं।
उस ब्रेकफास्ट के लिए ये अलग अलग ब्रेकफास्ट बना सकते हैं। आप tiffin box में भी इसको पैक कर सकते हैं, बच्चे इसको बहुत ही मज़े से खाते हैं। और साथ में बनाइए आप अपना फेवरेट चटनी। मैंने आज बनाया है पीनट चटनी, तो आप भी अपने फेवरेट चटनी के साथ इसको बनाइए, सर्व करिए। और अगर आप मेरी तरह बनाना चाहते हैं होम स्टाइल डेलिकेसीज तो ज़रूर से मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब और अपडेटेड रहिए। मेरे चैनल में विज़िट करके आप देख सकते हैं कि प्लेलिस्ट सुष्मी का खाना खजाना और शॉर्टकट वीडियोस में खूब सारे होम स्टाइल डिलीशियस रेसिपीज़ है। अगर आपको वीडियोस पसंद आते हैं तो करिए उन्हें लाइक और शेयर। आपके कमेंट्स का इंतज़ार मुझे ज़रूर रहेगा। तो मिलती रहूँगी मैं आपसे नए नए वीडियोस में आसान घरेलू रेसिपीज़ लेकर। तब तक के लिए take care of yourself and your family, stay happy and healthy. Sushmita is signing off today. Bye bye.